केबीसी शोके इस सीजन को भी बाकी सीजन की तरहा दर्शकों का काफी प्यार मिल रहा है। अब तक शोके होट सीट पर काफी सारे कंटेस्टेंट लाखों रुपे जीत कर अपने घर ले जा चुके हैं। हाला कि अभी तक कोई कंटेस्टेंट लाग से उपर की राशी जीतने में नाकाम रहा है लेकिन लगता है कौन बनेगा करोड़ पती के सीजन 14 को जल्द ही उसका पहला करोड़ पती मिलने वाला है प्रोमो देख कर तो ऐसा ही लग रहा है होट सीट पर केरला की डॉक्टर अनू वरगीज अपने ग्यान को टेस्ट करती नजराएंगी प्रोमो में भी दिखाया गया था कि केरल के थी रूसर से आई डॉक्टर अनू वरगीज ने 75 लाख का पड़ाव पार कर लिया था अनू एक करोड की सवाल तक पहुची जरूर लेकिन उस सवाल का गलत जवाब दिया नियम के मताबिक अनू 75 लाख की राश्री के साथ घर वापस गई एक करोड रुपे का सवाल 26 जन्वरी 1950 को भारत के पहले गरतंत्र दिवस के अफसर को चनहित करने के लिए जारी एक डॉट टिकेट में इन में से किस क्रती की पंक्तियों को उकेर आ गया था इस सवाल का सही जवाब है रखुपति राघव राजा राम डॉक्टर अनू ने अपनी सूज बूज का सबूत देते हुए 75 लाग रुपे की धनराशी जीत ली है अनू बेहत समझदारी से खेलती दिखाए दे रही है अमिताब बच्चन भी खोद उनकी तारीफ करते हैं और उनकी इंटेलिजनसी के कायल होते नजर आ रहे है अब देखना होगा कि क्या अनू एक करोड रुपे के सवाल का जवाब दे पाती हैं या नहीं क्या वो बन पाएंगी इस सीजन की पहली करोड पती